Hello student, welcome to a class of management accounting ratio analysis topic चल रहा है हमारा। आज लेक्चर टू कर रहे हैं। आज हम बनाएंगे Balance Sheet ratio. इसके पहले की वीडियो आई बटन में चेक करें। Introduction में हमने इंफॉर्मेशन दिया था, रेशियो एनालिसिस का मीनिंग वगैरह देखे थे हमने। आज जो हम करेंगे Balance Sheet ratio करने वाले। तो Balance Sheet ratio में सबसे पहले आपको Balance Sheet vertical फॉर्म में आना बहुत ज़रूरी है। तो पहले हम Balance Sheet बनाना सीखेंगे वर्टिकल फॉर्म में, फिर इसके बाद Balance Sheet के रेशियो के बारे में बात करेंगे। तो बच्चों, मैंने आपको Introduction में ये चार्ट बताया था, ये यहाँ पे Balance Sheet ratio है, इनकम है, कंपोजिट रेशियो है। आज जो हम बात करेंगे Balance Sheet के बारे में, तो सबसे पहले vertical Balance Sheet देख लेते हैं कि vertical Balance Sheet किस तरह प्रिपेयर करेंगे हम लोग, और फिर इसके बाद इसके रेशियो के ऊपर बात करेंगे। तो vertical balance sheet form heading होगा आपका पर्टिकुलर अमाउंट, दो पार्ट में बनाएंगे हमारा लाइबिलिटी और एसेट्स फॉर्म में। तो सबसे पहले लाइबिलिटी में बच्चों सोर्सेज ऑफ फंड, लाइबिलिटी यानी सोर्सेज ऑफ फंड है हमारा, इसके अंदर आता है दो पार्ट है हमारे। तो सोर्सेज ऑफ फंड में बच्चों सबसे पहले आता है ओनर फंड या शेयर होल्डर फंड, इसको शॉर्ट फॉर्म में हम पीएफ लिखेंगे, यानी प्रोप्राइटर फंड। प्रोप्राइटर फंड में सबसे पहले शेयर कैपिटल आएगा, इसके अंदर equity share capital. Equity share capital में आप ऐड करते हो रिजर्व सरप्लस। आप रिजर्व सरप्लस में क्या क्या आता है, पीएनएल क्रेडिट वाला, इसको याद रखें, क्रेडिट यानी नेट प्रॉफिट, अगर डेबिट होगा तो नेट लॉस। फिर जनरल रिजर्व, रिजर्व फंड वगैरह हम ऐड करेंगे। फिक्टिशियस एसेट्स आप माइनस करोगे या मिसलेनियस एक्सपेंस या पीएनएल, ये देखो यहाँ डेबिट वाला पीएनएल होगा तो आप लेस करोगे, क्रेडिट वाला पीएनएल आप ऐड करोगे और डेबिट वाला पीएनएल होगा तो आप लेस करोगे। तो आपका टोटल आता है इक्विटी शेयर होल्डर फंड, ये इक्विटी और पीएनएल मिला के। फिर इसके अंदर सेकेंड पार्ट है वो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, ठीक है। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल अलग पार्ट में बनाना आपको, इक्विटी शेयर होल्डर फंड और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दो अलग चीज है। हाँ, हेडिंग आपका ओनर फंड में ही आएगा, मगर शेयर कैपिटल में आप इक्विटी शेयर होल्डर फंड अलग करोगे टोटल, और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल जो ऑब्वियसली सिंगल ही रहेगा। तो ये दोनों आप प्लस करोगे तो आपको टोटल प्रोप्राइटर फंड का फिगर मिला ये वाला। तो ये चीजें आपको ध्यान से समझनी है, ठीक है। कैपिटल में इक्विटी शेयर कैपिटल को अलग करना है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को अलग करना है। इक्विटी और प्रेफरेंस दोनों प्लस करेंगे तो आपका प्रोप्राइटर फंड का टोटल आ गया। फिर है बच्चों आपका टोटल नेट वर्थ या ओनर फंड या प्रोप्राइटर फंड, ये जो टोटल है वही आएगा आपका, इसको ए नाम दिया हमने। और फिर आपका सेकेंड पार्ट आता है इसके अंदर borrowed fund, B F short form लिख रहे हैं हम लोग यहाँ पे हर एक का, because ratio में आप फुल फॉर्म में लिखेंगे तो जगह कम पड़ती है, इसलिए शॉर्ट फॉर्म का ज़्यादा यूज करेंगे।
तो किसका क्या शॉर्ट फॉर्म है यहाँ पे इनिशियल बता रहे हैं हम लोग। बोरोड फंड के अंदर बच्चों दो पार्ट है, सिक्योर्ड लोन और unsecured loan. Secured loan bank loan है, डिबेंचर्स है। अनसिक्योर्ड लोन डायरेक्टर से आपने लोन ले लिया, फैमिली फ्रेंड से लोन ले लिया, फैमिली मेंबर से लोन ले लिया, तो दैट इज अनसिक्योर्ड लोन। यानी जहाँ पे आप लीगल डॉक्यूमेंट दिखा के लोन लो तो वो सिक्योर्ड हो गया, और जहाँ पे फ्रेंडली या ऐसा ओरल लोन लेंगे तो वो अनसिक्योर्ड लोन हो गया। एनी और दोनों प्लस करेंगे आपका टोटल आएगा बोरोड फंड का। और बोरोड फंड को क्या करेंगे आप, प्रोप्राइटर फंड से अगर प्लस करते हो तो आपका सोर्सेज ऑफ फंड का टोटल आता है, and it is called as capital employed भी बोल सकते हो या टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड बोल सकते हो। तो बच्चों इस तरह से आपका लाइबिलिटी साइड पूरा मुकम्मल हुआ। अब बात करेंगे एसेट साइड में, that is called application of fund. Liability को सोर्स ऑफ फंड बोलेंगे, एसेट्स को एप्लीकेशन ऑफ फंड बोलेंगे। एप्लीकेशन ऑफ फंड में आपका पहला पार्ट आता है फिक्स एसेट। फिक्स एसेट तो आपको पता ही है, बिल्डिंग मशीनरी वगैरह है, बहुत सारे नाम आएंगे, दो ही एग्जाम्पल लिया मैंने, land and building, furniture. Continue करें हम लोग इसको। फिर आता है इन्वेस्टमेंट। कभी-कभी इन्वेस्टमेंट फिक्स एसेट में ही काउंट होता है, मगर आप सेपरेटली बनाए इसको इन्वेस्टमेंट के लिए। और थर्ड और इम्पोर्टेंट पार्ट है आपका इसके अंदर वर्किंग कैपिटल। वर्किंग कैपिटल का फॉर्मूला है current assets minus current liability, यानी करंट एसेट और करंट लाइबिलिटी को आप माइनस करोगे तो आपका वर्किंग कैपिटल का टोटल आता है। और मैक्सिमम एंट्री इसी के अंदर आती है। करंट एसेट्स के अंदर दो पार्ट है, करंट लाइबिलिटी के अंदर भी दो पार्ट है, उसको समझना है आपको। पहला है क्विक एसेट्स और non quick assets. Quick asset के एग्जाम्पल कैश और बैंक, डेटर, दैट इज दो भी होगा, बहुत सारे एग्जाम्पल आएंगे, यहाँ पे दो ही लिखा है मैंने। फिर आप टोटल करेंगे इसको। नॉन क्विक एसेट्स में बेसिकली दो ही है, स्टॉक यानी क्लोजिंग स्टॉक या इन्वेंट्रीज भी बोलते हैं उसे, फिर प्रीपेड एक्सपेंसेस है। तो नॉन क्विक में दो ही है बच्चों, इसको दो याद कर लो तो जो बच गए बाकी के सब क्विक एसेट्स हो जाएंगे। करंट है, इसको याद रखना। So total of quick assets and total of non quick asset, अब दोनों प्लस करेंगे तो आपको करंट एसेट्स का टोटल आ गया। फिर इसी तरह से करंट लाइबिलिटी के बारे में बात करेंगे। क्विक लाइबिलिटी है, नॉन क्विक लाइबिलिटी है। तो करंट लाइबिलिटी में मैक्सिमम क्विक लाइबिलिटी आती है, नॉन क्विक लाइबिलिटी में दो ही है, ठीक है। पहला क्विक लाइबिलिटी का example creditor outstanding, non quick में बताया मैंने दो ही है, बैंक ओवरड्राफ्ट या एडवांस रिसीव, ठीक है, दो में से एक ही आएगा आपका। तो आपका करंट लाइबिलिटी का total quick liability non quick liability plus करके ये लिखें, और फिर टोटल आपका जो करंट एसेट्स है ये और करंट लाइबिलिटी का ये, दोनों को आपको क्या करना है, माइनस करेंगे तो आपका वर्किंग कैपिटल आता है।
फिर लास्ट में क्या करना है, फिक्स एसेट, इन्वेस्टमेंट और वर्किंग कैपिटल तीनों प्लस करेंगे तो आपका टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड आ गया वन टू थ्री प्लस करें तो ये फिगर और ये वाला फिगर आपका मैच करना चाहिए। ये Balance Sheet आपने वर्टिकल फॉर्म में बनाई है, ठीक है। हमने जो अभी तक Balance Sheet बनाई थी हॉरिजॉन्टल फॉर्म में बच्चों, वो कुछ इस तरह बनाते थे लाइबिलिटी और एसेट्स करके। लाइबिलिटी में क्या लिखते थे हम लोग, कैपिटल प्लस पीएनएल वगैरह, फिर बैंक लोन, डिबेंचर्स, फिर क्रेडिटर, बिल्स पेबल, आउटस्टैंडिंग। ये नॉर्मल Balance Sheet जो हॉरिजॉन्टल फॉर्म में हम बनाते थे। फिर बैंक ओवरड्राफ्ट भी वगैरह है वो लिखें। फिर एसेट्स के example land, machinery, furniture, investment, debtor, cash, bank, bill receivable, stock, prepaid expense. तो ये Balance Sheet आपने अभी तक हॉरिजॉन्टल फॉर्म में बनाई थी, इसी को आपने वर्टिकल फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। हेडिंग क्या थी, कैपिटल की हेडिंग क्या लिखी थी हमने, सोर्सेज ऑफ फंड यानी share capital. Bank loan debentures की हेडिंग आपने क्या ली, बोरोड फंड। देखो वही है, खाली नाम बदल रहा है आपका। अभी तक जो हमने Balance Sheet बनाई वही बनाए, खाली नाम बदला, इसलिए मैं हेडिंग आपको समझा रहा हूँ इसको। क्रेडिटर, बिल्स पेबल, आउटस्टैंडिंग, इसके हेडिंग क्या थी, क्विक लाइबिलिटी, करंट लाइबिलिटी के अंदर क्विक लाइबिलिटी। बैंक ओवरड्राफ्ट क्या था, non quick liability. Land, machinery, furniture, ये सब किस में आए थे, फिक्स एसेट्स में आए थे। डेटर, कैश एट बैंक कहाँ आया था बच्चों, क्विक एसेट्स में आया था, करंट एसेट की हेडिंग के अंदर। स्टॉक और प्रीपेड कहाँ आया था, नॉन क्विक एसेट्स के अंदर। तो आपने जो Balance Sheet बनाई वही Balance Sheet को वर्टिकल फॉर्म में बनाया, मगर आपको हेडिंग के साथ याद करनी है। तो होप सो बच्चों आपको vertical Balance Sheet समझ में आई रहेगी। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम इसके ratios यानी फॉर्मूला जो हैं वो देखेंगे और कुछ एग्जाम्पल भी सॉल्व करेंगे, और इसी तरह ये सीरीज चलेंगे, फिर पीएनएल बनाएंगे, फिर कंपोजिट बनाएंगे। तो सारे वीडियो को एंड तक पूरा देखें और सारी सीरीज को ऑर्डर वाइज चेक करें, तो ये आपको ये रेशियो एनालिसिस चैप्टर बहुत इजीली समझ में आएगा। होप सो बच्चों यहाँ तो कोई डाउट ना हो। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। Thank you, thank you for watching the video. God bless you.